यह हमने अपने सब्स्राइबर्स के लिए एक मुफ़का पेट्रोल बंग खोला है यहां आने वाले कस्टमर्स को पेट्रोल के साथ साथ लागों के तौफ़े और लागों रुपए जीतने का मौका मिलेगा मैं बज़ा पता हूँ कुछ दिन पहले इस पेट्रोल बंग के करीब एक कॉफ़ी शॉप से आते समय मैंने दो दोस्तों को पेट्रोल के पैसे के लिए लड़ते हुए देख लिया पता चला कि वो हमारी सब्स्राइबर्स था अच्छा उनसे मिलने के बाद में घर लोटाया लेकन उस दिन से मेरे दिमाग में बात चुब रही थी उस पेट्रोल के पैसे जो हमारे सब्स्राइबर्स के लड़ने का कारन था उसके बारे में मुझे कुछ करना था तो हम एक पैट्रोल बंग खोलेंगे बिलकुल मुफ्त वो भी सिर्फ दो दिनों में तो हमने एक पैट्रोल बंग सेलेक्ट किया जो यहां के अगल बगल के सारे जगों को कनेक करता है यही पर हम अपनी सब्स्राइबर्स से मिले थे गंटे बचे हैं बंक खोलने के लिए और अगर वो दोनों नहीं मिलते तो हमारा सारा प्रयास जाया हो जाएगा कुछ भी करके कल सुबह तक हमें उन्हें दूड़ना है नहीं तो ये सब कुछ बेकार हो जाएगा तो हम राच से उन्हें ढूणने लगे। हमें आशा है कि सब ठीक तरीके से होगा। अब हम कुछ समय में एक बंक खोलने वाले हैं। Ladies and gentlemen, दुनिया का पहला प्री पेट्रोल बंक में आप सब का स्वागत है। सभी शुरू करने के लिए बहुत ही ज्यादा उत्सुख हैं। बंक मिल्टों में भर गया है। हर एक घंडे में सेकडों लीटर पेट्रोल पंप हो रहा है। कुछ लोग बहुत खुश हुए। और कुछ लोगों को बहुत आश्चर हो रहा था। लोगों की संक्या ध्यान में रखते हुए हमें जल्दी गरह क्लियर करने थे। इसलिए हमने एक लिटर से लेकर फुल टैंक तक पेट्रोल डालने लगे। काफी लोग इस हिस्टॉरिक मोमेंट को अपने स्टाटस पर पोस्ट कर रहे हैं। इसकी खबर अगल बगल के सारे जगों पर फैल रही थी। ताकि इसकी खबर हमारे सब्स्ट्राइबर सब पहुँचे जिनके लिए हम ये सब कर रहे हैं। और दूसरी ओर पूछताज भी जोरोशोर से हो रही है। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम है। जैसे वक्त बीत रहा है भीड़ भी ज्यादा बढ़ रही है। लोग इतने ज्यादा जमा हुए हैं कि हमारी सेक्योरिटी टीम उन्हें संभाल नहीं पा रही है। और कैमरा टीम से कैमरा संभाले नहीं जा रही थे। धीरे धीरे हम परिस्तिती का नियंदरन खो रहे हैं। हमें कोई उपाय की सक्त जरूरत है। तो अब हम इस बंक को अलग तरीके से संचालेत करेंगे। एक घंटा चला कर फिर एक घंटा बंद करेंगे। और एक जगा भीर जमा नहीं होनी चीए तो हमें फुल टैंक बंद करना होगा। और भीर कम होने पर फुल टैंक फिर से शुरू कर सकते हैं। तो ये प्लैन शुरू कर तो, सभी दबाव महसूस कर रहे हैं। तो दोनों सब्स्क्राइबर के आधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि ये योजना बिल्कुल सही या एकदम खराब है। लेकिन किस्मत से हमें दोनों सब्स्क्राइबर में से एक का नमबर मिला। तो इस खुशी भरे पल के अवसर पर हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए एक गेम जोन अनलॉक हुआ है शर्त एक ही है कि वो हमारे चैनल के सच्चे सब्सक्राइबर हो सच्चे सब्सक्राइबर का मतलब वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं यह क्या shots या style है अच्छा आपने घर से आ रहे हैं फस्स पिन कहते हैं कि हर इंसान एक काम करने के लिए पैदा होता क्या आपने यह सुना है आप इस wheel घुबाने के लिए पैदा हुए है देखते हैं यह क्या जीतेंगे लेट्स सी देखते हैं वो क्या जीते हैं चलिए तो अगर इने इस पिन्द wheel में तौफा मिलता है उन्हें इस जार से slip उठाने का मौका मिलेगा देखते हैं वो क्या है ओके अच्छा यहाँ पर कुछ गुप्त बक्से भी हैं इन बक्सों में कुछ भी हो सकता है घर जाके गिफ्ट खोलिए तीके बईया तैंके बईया तुम क्या करते हो अच्छा वहाँ देखकर बो बार-बार हाथ धो यह इस संदेश को वो समाज को देना चाहते हैं और और चलो दूसरी और भीड उन्हें जीतने के लिए बढ़ावा दे रही है बीस हजार ले लिए है इस बंक को एक एक घंटे on-off cycle में चला कर भी हमारी security टीम भीड का नियंतर नहीं कर सके क्या हुआ ठीके क्या जीतना चाहते हैं जो भी wheel spin कर रहा है वो प्रातना कर रहा है कि उनकी ख्वाइश पूरी हो लेकिन कभी और जैसे आपने सोचा जो ये जीते हैं उन्हें केले मिलते हैं ऐसे नहीं हाथ उठाकर ये जीत गया अफिर केले भी तोफा हो सकते हैं मेरे दोस्त मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ ये हमारी सब्स्ट्राइबर्स है और उनका यहाँ खड़े रहने का कारण है हम उन्हें एक एंजल कहते हैं सही वक्त पर आपको पता चल जाएगा ये जीतने वालों को एक एंजल चुनने का मौका मिलेगा अच्छा अब आप किस करेंगे इस नौजवान को किस की जरूरत है और अब आया ये ट्विस्ट जाकर एंजल को लेकर आईए जैसे ही मैंने एंजल को लाने को कहा सारे लोग एंजल को देखने के लिए उत्सुख हुए लेकिन सिक्यर्डी अंकल वहां के एंजल है इस लड़के को जो आस्चरे होने वाला है वो उसने सोचा ही नहीं होगा ये हमारे एंजल है तो जैसे एक तरफ गेम चल रहा है दूसरी तरफ पेट्रोल पंप हो रहा है जाने बिना हमने पूरा बाजार जब्त कर लिया इस दोरान हमारे सबस्क्राइबर गेम खेले के लिए रेड बार दिखा कर बता रहे हैं कि उन्होंने हमारे वीडियोस देखे हैं तो हमारे कस्टुमर की साटस्टाक्शन का लेवल आज से पहले एतिहास में कभी भी इतना ज्यादा नहीं हुआ होगा एक एक करके हमारे सारे सबस्क्राइबर गिफ्ट जीत रहे हैं और फिर वो दो लोग जिनके लिए हमने पेट्रोल बंक खोला हमारे पास आए उस दिन उनसे बात करते समय वो बहुत भावख हुए थे तो हमने सोचा कि क्यों ना उनके लिए हम एक फ्री पेट्रोल बंक खोल दें और हमने कर दिया वहाँ पर जो हो रहा था उने बिल्कुछ समझ में नहीं आ रहा था तो मैंने उन्हें वील्स विन करने का मौका दिया मैं चाहता हूँ कि आप जीते हैं आप क्या करते हैं दिहारी मजदूरी तो आप क्या जीता चाहते हैं गिफ्ट अच्छा वहाँ दूसरे सब्सक्राइबर्स भी चाहते हैं कि वो तोफा जीते हैं सारे जानते हैं कि हमारे सब्सक्राइबर्स में कितने शक्ती है जो होता है उनकी इच्छा से होता है वहाँ दोनों जो चाहते हैं वो स्पिन लवील में जीत गए अगली 18 गंडों में एक असली सप्राइज उनका इंतिजार कर रहा है और वो मैं वीडियो के अंत में बताता हूँ और दूसरोवर बंग फिर से ओवर्फ्लो होने लगा अचानक हमारे ग्रहाकों ने एक मांग की अब डालिये जी अब पेट्रोल डालो जी ओके और जैसे हमारे सब्स्राइबर्स ने चाहा मैं भी कस्तुमर्स को पेट्रोल देने लगा अचा तो इसे कैसे ओपरें करते हैं जैसे हमारे कस्तुमर्स ने कहा ऐसे पहने कभी नहीं हुआ है ठीक है, फुल टैंक कर दो हमारे लोकेशन को शेर ना करने के बावजूर हमारे बैनर्स काफी लोगों को हमारे लोकेशन तक पहुचाने में सफल हुए और फिर पारिवारिक दर्शक जमा होने लगे अच्छा तो आपने सारे वीडियोस देखें हैं, तो आप क्या चाहते हैं तो एक एक करके वो सारी वील को स्पिन करने लगे वो उस्तरे खुश थे कि उनके अपने पैरों में चपल ना होने की परवा उन्हें नहीं थी एक तरफ पेट्रोल भरे जाने के पैसे जमा हो रहे थे, तो दूसरी तरफ हमारे महीरा सब्स्ट्राइबर्स सक्री रूप से भाग लेने लगे अच्छा तो आपको गिफ्ट चाहिए? जी हाँ ये लीजे आपने से जहाँ वो जीत गए, अच्छा उसे साइकल चाहिए? ठीक है ये लो, आप खुश हो ना, जिन लोगों ने तोफे जीते वो खुश थे और जिन्होंने केले जीते वो भी खुश और जिनको किसिस मिले, वो ज्यादा खुश हुए देदे से दीजी घरवालों ने पूशा तो क्या बताएंगे? कोई भागिवान लोगों से इनका सौभाग्या नहीं चीन सकते आखिर में उन्होंने कहा कि उनकी सक्त मूच चुब रही है और हमें बिल्कुल नहीं पता चला कि बच्चों से लेकर बढ़ों तक स्पिन ल वील में पैसे जीतने पर हमें कोई दिक्कत होगी हमारे पेट्रोल बंग की लोग प्रियता बढ़ने लगी और अगल बगल के गाउं से लोग वहाँ पर आकर हमारी प्रशनसा करने लगी नहीं नहीं ऐसा बद कीजिए नहीं बद कीजिए सारे वहाँ पर आए होए लोग कह रहे थे कि ये सबसे बढ़िया बंग है और उसके साथ उन्हें वील स्पिन करने का मौका मिला अचा पैसा चीए क्या खरीदोगे अक्वेरियूम और वो कितना बड़ा होगा घुमाओ वक्त के साथ गेम जोन में भीर बढ़ने लगी कैमरा में अच्छा व्यू नहीं मिल रहा था और भीर का नियंतरन मुश्किल हो रहा था लेकिन हमने लक्ष प्राप्त किया जो हम चाहते थे पेट्रोल बंग एक संसरी खबर बन गई और नस्दीक के जिलो से लोग वहाँ पर आकर पेट्रोल भरने लगे और पेट्रोल भरने आये होए लोग पैसे जीत कर उन्हें गिनने में लग गए तो हमने हमारे वी आईपी कस्टमर को बिना वील स्पिन के गिफ जीतने का मौका दिया एक एक करके लोग आने लगे और पैसे और तोफे जीतने लगे हमारे पेट्रोल बंग की वज़े से वहाँ दुनिया बदर गई आम लोगों के चेहरों पर मुस्कुरा दिखाई देने लगी ग्रा कतार में खड़े होकर वील स्पिन कर रहे थे अब केले और किसिस का अंत हो चुका था और वील स्पिन करके लोग पैसे जीतने लगे और अंजाने में भीड़ नियंतरन खोकर मनी टेंट पर गिदने लगे तो सबस्क्राइबर्स की सुरक्षा के लिए हमें टेंट बंद करना पड़ा फिर हमारे सबसे चहीते सबस्क्राइबर को दूसरा मौका मिला क्योंकि वो हमारे सबसे चहीं थे सब्सक्राइबर है न और वो बहुत खुश भी हुए लेकिन उन्हें ये बात पता नहीं थी कि उनके लिए एक और सप्राइज उनका इंतिजार कर रहा था हमारा पेट्रोल बंक एक काफी बड़ा हिट हुआ अब सिफ चार गिफ्ट बचे हैं लेकिन कस्टमर की सुरक्षा के लिए हमें बंक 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 करना पड़ा सबी अपने तोफे घर ले गए और हमारा प्लान सफलता से पूरा हुआ ये दिन उनके और मेरे जीवन का उत्कुरुष्ट दिन था लेकिन उस रात में चैन्स ये सो नहीं पा रहा था पेट्रोल की कीमत अब रोज की तरह हो गए हम अपने सब्स्क्राइबर्स काई से कैसे चोड़ सकते हैं ये किसको दिखा रहे हैं उनके साथ मैंने उनके चहिते खेल खेले और उनके साथ बैट कर हमने उनके चहिते वीडियोस फिर से देखे उस सब के बाद उनके सप्राइबर्स का खुलासा करने का समय आ गया और वो surprise क्या था उनको बिल्कुल पता नहीं था तो जब हमने उनकी आखों की पट्टी निकाली तो उन्हें लगा कि वो खाना खाने जा रहे थे नहीं वो नहीं वो आपका surprise नहीं है आपका surprise आपके पीचे है उनके खुशी कि कोई सीवा नहीं थी जैसे कि उनके पर निकलाए हूँ अब पेट्रोल उन्हें नहीं रोक सकती ये electric bikes हैं इन्हें पेट्रोल की जरूरत नहीं है इस surprise से वो बहुत भावक हुए ये वीडियो अपने subscribers के लिए मेरा एक प्रेम पत्र है मैं उनको बताना चाहता हूँ कि मैं उनसे कितना प्यार करता हूँ क्योंकि उनकी प्यार उसनिय से ज्यादा जरूरी मिली और कुछ नहीं है इतना कि अगर कभी मेरा bank balance शून्य भी हो जाए तो परवाव